क्रिपया हमारे चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो नोटिफिकेशन के लिए बिल आइक उन दबाएं प्रभाब किबर के वीडियो सेक्शन में आप सभी का स्वागत है मैं एक बार फिर आपके सामनी हूँ मनरंजन जगत के खबर लेकर और आज हम बात करेंगे भूचपूरी इंडस्ट्री की जी हाँ भूचपूरी सीनिमा की एक अलग फैन फोलोइंग है उनकी दिवान की इस कदर देखी जा सकती है कि सोशल मीडिया पर उनकी फिल्में और गाने जैसी ही अपलोड होते हैं उन्हें करोडो व्यूज मिलते हैं रवी किशन से लेकर दिनेश लाल यादव और खिसारी लाल तक सबकी फिल्में और गाने लोग खाजा पसंद करते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि वो एक फिल्म के लिए कितने फीस लेते हैं? चलिए हम आपको बताते हैं भूजपुरी फिल्म्स के इन स्टार्स की एक्टिंग को डेकर साउथ की फिल्मों में भी उधी साइन किया जाता है भूजपुरी स्टार दिनेश लाल यादव निरहुआ और रवी किशन बीजेपी की टिकर पर चुनावे मैदान में हैं वहीं खिसारी लाल यादव एक्टर निरहुआ का सपोर्ट करते हुए नजर आ रही है रवी किशन को भूजपुरी सिनेमा का अमिताब बच्चन कहा जाता है वह भूजपुरी इंडरेस्टरी के एक लौते ऐसे एक्टर हैं जिने भूजपुरी के अलावा दूसरी भाषाओं के फिल्मों में साइन करने के लिए मेकर्स इंतजार करते रहते हैं रवी किशन ने भूजपुरी के अलावा हिंदी, अंग्रेजी, तमिल और तेलगू फिल्मों में भी काम किया है वे एक फिल्म के लिए 50 लाख रुपय लेते हैं फिलहाल वे राशनीती में कदम रख चुके हैं रवी किशन गुरपूर लोकसभासीर से भाजपा के प्रत्याशे के तौर पर चुनाव लड़ रही हैं इसके बाद बात करते हैं हम अभिनेता पवन सिंग की भूजपुरी के स्थापित सितारों में पहला नाम पवन सिंग का भी आता है इसके बाद हम बात करते हैं खिसारी लाल यादव की खिसारी लाल यादव को एक्शन कॉमेडी फिल्मों का राजा कहा जाता है उनकी सूपर हीट फिल्मों में जादातर फिल्में इसी जॉनर की है एक इंट्रिव्य में खेसारी लाल ने बताये था कि वे फिल्मों में आने से पहले दूद बेचा करते थे कड़े संघर्ष और लगन से उन्होंने आज यह मुकाम हासिल किया है खेसारी लाल एक फिल्म के लिए 40 लाख रुपए लेते हैं भूषपुरी सिनेमा में दिनेश लाल यादव निरुवा को पारिवारिक और देशब्रक्ति औरियेंटेट फिल्मों के लिए जाना जाता है निरुवा इंडर्स्री के सबसे चर्चित सितारों में से एक हैं उन्होंने लंबे समय तक संघर्ष करने के बाद सफलता का मुकाम हासिल किया है शुरवाती दिनों में वे नीची कारेक रमों में गीत गाते थे वे लोगसभा चुनाव 2019 में भाजपा की तिकट पर चुनावी मादान में उतरे हैं वे आजमगर लोगसभा सीट से चुनाव लड़ रही हैं वे एक फिल्म के लिए करीब 30 से 40 लाख रुपे लेते हैं सिंगर से अभिनेता बनी मनोश्तिवारी अब फिल्मों से दूर हैं वे पूरी तरह से राचनीती में उतर चुके हैं मनोश्तिवारे दिल्ली भजपा के प्रदेश, अध्यक्ष और सांसद है वे एक फिल्म में काम करने के लिए 50 लाख रुपे तक चार्च करते रही हैं